स्टूदिन्स अब फिर से स्टार्ट करते हैं फाइनेशल स्टेट्मेंट एनलसिस का MCQ पार्ट है यह MCQ पार्ट फाइप है अल्रडी मैंने फोर MCQ लेक्चर्स डिसकस कर चुके हैं मोस्ट इंपोर्टन आपके एक्जाम पॉइंट ओफ इसे एनलसिस करके मैंने प्रिपेर किया है जो कि यह सारे कोश्चन आने की पूरी संभावना है और कोश्चन इन सी में से आपको दिखेंगे ठीक है आईए स्टार्ट करते हैं कोश्चन नमबर वन से पहला कोश्चन कहता है BEP is that where means break even point break even point पे एक बाद बताने कि इसके पहले मैंने अलरड़ी बहुत सारी वीडियोस break even point पे चाहे वो theory हो चाहे numerical हो चाहे MCQ हो बहुत सारे कोश्चन मैंने डिटकस कर दिये है और इस सब डिटकस सबसे most important की topic भी है जो सारी exams में बहुत जादा helpful है ठीक तो break even point वो कौन सा point होता है वहाँ पर ना तो firm को लाब होती है ना तो हानी होती है ठीक है जहाँ पर total revenue हमारे total cost के बराबर होता तो break even point वो कौन सा point होता है ना तो firm को profit होती है ना ही उसको loss होती है दूसरा question कहता BEP is a that point at which BEP कहता कि BEP वह point है जहां पर क्या होता है कुल राजस और कुल लागत के बराबर होते हैं means क्या कहता है जो total cost total revenue हमारी किसके equal होती है total cost के बराबर होती है अगर यह option में तो यह भी option सही है BEP कहता है कोई लाव और नहीं हानी होती है means BEP एक ऐसा point है ना तो फर्म को लाव होती ना तो हानी होती है तीसरा कहता है कि जहां पर कुल यूगदा means contribution margin जो होता है आपके total fixed cost के बराबर होता है ठीक है तो BEP वो point है कौन कौन से हो जाएंगी जहां पर total revenue हमारी total cost के बराबर हो जाएगी तो भी हमारा BEP वो point है जहां पर ना तो profit होगी ना loss होगी that is also break even point at that point जहां पर contribution margin जो हमारी equal होगा total fixed cost के next अप BEP in rupees BEP का क्या formula होता है इसके पहले मैंने already सारे formulas पर margin of safety, PV, ratio, BEP, contribution सब पे theory और सारे important formulas और numericals डिसक्स की है ठीक है तो उसे जाकर आप देखिए तो BEP in rupees क्या formula होता है fixed cost upon PV ratio next है fourth है कि सुरच्छा का margin margin of safety का क्या formula होता है sales minus BEP means sales minus break even point next question है to obtain the break even point in units total fixed cost are divided by अगर हमें BEP units में निकालना है तो fixed cost किस से divided होगा means इकाईयों में BEP प्राप्त करने के लिए कुछ निश्चत लागनों को किस से भाग देना पड़ेगा तो BEP is equal to होता है contribution per unit ठीक है उससे हमें क्या करना पड़ेगा divide करना पड़ेगा next question है PV ratio का क्या formula होता है profit volume ratio का तो profit volume ratio को जो formula होता है sales minus sales minus variable upon sales into 100 ठीक है next question है what will the effect of BEP by the increase in fixed cost कहता है BEP पर क्या परभाव पड़ेगा निश्चत लागस में वृत्धी से कहता है कि अगर क्या होता है कि हमारी fixed cost बढ़ जाती है तो BEP में क्या effect आएगा तो उससे क्या आएगा कि BEP क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा increase हो जाएगा ठीक है next परिवर्तन सील लागत में कमी पर B पर क्या अभाव पड़ता है परिवर्तन सील पूछा अगर variable cost है तो ठीक है अगर हमारा variable cost decrease करता है BEP में तो उसका क्या effect पड़ेगा तो उससे क्या होगा वो decrease हो जाएगा next time in BEP चार्ट आप लोग उने break even point चार्ट बनाया होगा तो उसमें देखा होगा एक x-axis होता है एक y-axis x-axis पे क्या represent करते हैं y-axis पे क्या represent करते हैं y-axis पे हम represent क्या करते हैं cost और sales in rupees means रुपय में लागत और विक्री को represent करते हैं next question number 10 है PV ratio is expressed in terms of PV ratio हमने पताया है आपको profit volume ratio जिसे हम बोलते हैं और इसको हमेशा हम किसमें express करते हैं तो percentage में express करते हैं next है MOS explains the difference between जो margin of safety होता है सुरच्छा की जो सीमा होती है वो किसका difference होता है तो वो किसका difference होता है actual sales minus BEP का होता है next है PV ratio source the relationship between PV ratio किसके बीच में relationship दिखाता है तो profit volume ratio जो दिखाता है relationship basically it source the relationship between margin of safety next है the difference between actual sales and the break event sales is called actual sales और जो break event का जो sales होता है उन दोनों के अंतर को हम क्या कहते हैं that is called as margin of safety जिसे हम सुरच्छा की सीमा MOS बोलते हैं next है horizontal analysis is also known as हम जानते हैं वो एक होता है vertical एक होता है horizontal अब horizontal analysis जो हम financial statement prepare करते हैं तो जो horizontal analysis को हम क्या कहते हैं that is known as a dynamic analysis वही next question है vertical analysis is also known as अगर हम financial statement को vertically analysis में उसको present करें तो that is known as static analysis next है trend ratios and trend percentage are used in जो trend ratio होता है और trend percentage होते हैं वो कहां used होते हैं तो that is used in the static analysis next है the analysis of financial statement by a shareholder is an example analysis of financial statement पढ़ा है आपने जिसमें हम PL account, profit, loss, appreciation account, balance sheet बनाते हैं basically अगर हम analysis कर रहा है एक analysis कर रहा है analysis of financial statement by a shareholder एक कैसा example है so that is the example of external analysis next analysis of financial statement includes अब देखिए हम जो financial statement जो बनाते हैं उसमें क्या क्या चीज़ी रहती है training account, profit and loss account, balance sheet trading account इसलिए बनाते हैं ताकि हमें gross profit, gross loss PL account क्योंकि हमें net profit, net loss, balance sheet इसलिए बनाते हैं क्योंकि financial position बनाने के लिए तो जो analysis होता है financial statement को क्या क्या इन्वोस करता है trading account, PL account and balance sheet next comparison of the financial statement indicates the trend of the जो comparison होता है financial statement का वो क्या indicate करता है, that indicates the trend of profitability performance और financial position दिखाता है business का तो जो comparison होता है financial statement का वो indicate करता है trend of the business के क्या business की profitability लाबदाइकता को बताता है performance को बताता है और financial position को बताता है next question is common size statement present the various items as a percentage common size statement हम बनाते है उसमें बहुत सारे हम various items present करते है as a percentage of किसके तो वो हम चो करते है net sales की तरह the form of balance sheet balance sheet का form कैसा होता है तो balance sheet का form दो तरह के होता है horizontal भी हो सकता है और vertical भी हो सकता है next है the term financial statement includes financial statement क्या includes करता है statement of profit and loss account statement of profit and loss appropriation account और क्या होते है उसमें balance sheet होते है ये तीन चीज़ें आती है हमारी financial statement में ठीक है the term current assets include चालू संपत्तियों में क्या क्या includes होती है stock होती है debtors होती है prepaid expenses होती है इसके लावा और कोई optional exam में लिया तो that is a wrong next statement of profit and loss account is known as जो statement हम profit and loss account का बनाते है तो हम उसे क्या कहते है statement of earnings statement of income and statement of operations तो ये अगर statement of profit and loss हम बना रहे है तो that is a known as statement of earnings statement of income and statement of operations तीन हो जीज़ कहेंगे last question of the day है financial statement provides a summary financial statement में क्या क्या चीज़ी रहती है वो किस चीज़ की summary रहती है उसमें हम accounts बनाते जैसे है इसमें बनाए ना profit and loss account ये सारी accounts हम prepare करते है तो financial statement basically it is a summary of accounts तो I hope you ये बहुत जादे important questions थे जो मैंने analysis करके prepare किया है तो इसके पहले जो video नहीं देखा है उसे आप video देखिए और ये भी questions बहुत जादा important है ओके, thank you